ये देखिए क्रिस्पी हो गई है। अब इसको दूसरी साइड से भी क्रिस्पी होने के लिए छोड़ देते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर के कटलेट। इसको हम मटर की टिक्की भी बोल सकते हैं। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं मटर के कटलेट बनाना। कटलेट बनाने के लिए मैंने एक कप मटर लिया है। ये मैंने फ्रोजन मटर लिया है। अगर अवेलेबल हो तो आप फ्रेश मटर भी यूज कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम मटर को मिक्सिंग जार में डाल के दरदरा पीस लेंगे। ये मटर को मैंने दरदरा पीस लिया है। अगर इसमें एक दो मटर रह जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अब हम एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसमें दरदरे पिसे हुए मटर डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप सूजी। सूजी डालने से इसमें अच्छा बाइंड भी आता है और ये बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। अब इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। हरी मिर्ची डालने से इसमें एक अलग सा तीखापन आता है जो खाते समय बहुत अच्छा लगता है। अब हम इसमें डालेंगे मीडियम साइज का एक बारीक कटा हुआ प्याज। अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक, लाल मिर्ची स्वादानुसार, हल्दी डालेंगे वन फोर टी स्पून, ये हम सिर्फ कलर के लिए डाल रहे हैं। गरम मसाला हाफ टी स्पून और साथ में मिलाएंगे अमचूर एक टीस्पून। अमचूर और हरी मिर्ची मिलके इसको बहुत ही अच्छा चटपटा बना देंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी ऐड करेंगे। पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही हमें मिलाना है। ये डो हमारा तैयार हो गया है। ये देखिए, ये इतना गाढ़ा डो हमें चाहिए। इसमें लगभग वन फोर्थ कप से भी कम हमारा पानी लगा है। अब हम इसको पंद्रह मिनट के लिए ढककर रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब हम डो को चेक कर लेते हैं। सूजी अच्छे से फूल गई है, मतलब डो हमारा सेट हो गया है। अब चलते हैं हम गैस की तरफ और कटलेट बनाना शुरू करते हैं। कटलेट को आज हम तवे पे बनाएंगे। सबसे पहले तवे पे डालेंगे दो टीस्पून ऑयल।
इसको तवे पे पूरे अच्छे से ग्रीस करेंगे। जब तक तेल गरम होता है, हम डो को कटलेट का शेप दे देते हैं। सबसे पहले हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे। थोड़ा सा पोर्शन हम इस मिक्स का लेंगे। इस तरह से सर्किल बनाएँगे और इसको एक टिकिया का शेप देंगे। और अब इसको तवे के ऊपर डालेंगे। तेल गरम हो गया है, अब हम इन कटलेट को तवे पे डालते हैं। एक बार में जितने तवे पे आएँगे, उतने ही हम कटलेट डालेंगे। अभी मैंने तवे पे चार कटलेट डाले हैं, इसको नीचे से थोड़ा सा गोल्डन होने देंगे, उसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। ये नीचे से थोड़े थोड़े सिक गए हैं। अब हम इनके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इनको टर्न करेंगे। ये देखिए, ये गोल्डन हो गए हैं। अब इसको दूसरी साइड से भी गोल्डन होने तक हम सेकेंगे। ये टिकिया दूसरी साइड से भी सेक गई है। एक बार हम इसको फिर से टर्न कर लेते हैं। ये देखिए, ये क्रिस्पी हो गई है। अब इसको दूसरी साइड से भी क्रिस्पी होने के लिए छोड़ देते हैं। ये टिकिया दोनों साइड से अच्छी तरह से क्रिस्प हो गई है। अब हम इनको प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी बची हुई टिकिया भी इसी तरह से हम शैलो फ्राई करेंगे। ये सभी कटलेट बनकर तैयार हो गए हैं और इन्हें मैंने प्लेट में निकाल लिया है। ये देखिए, ये बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और मटर की वजह से दिखने में भी बहुत सुंदर कलर आया है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में बताएँ आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.